Hello everybody, welcome to the GK class. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आपके प्रेसिडेंट से रिलेटेड। हमने लास्ट वाली वीडियो में, लास्ट वाले लेक्चर में डिस्कस किया था अबाउट द इंडियन रूलर्स, जिसके अंदर हमने ये लास्ट में जाके कहा था कि नेक्स्ट वीडियो जो होने वाला है हमारा वो होने वाला है वाइसरॉय गवर्नर जनरल से रिलेटेड, बट उसको भी पढ़ेंगे हम। मैंने आज उस टॉपिक को स्किप कर दिया है, लेकिन नेक्स्ट टॉपिक जो आपके लिए लिया है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा डीप चला जाता है, लेकिन ये तो आपका रिसेंट है, तो इस कारण से मैंने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पहले ये टॉपिक ले लिया क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा थी, इसीलिए। तो टॉपिक है आज का प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, और आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो डिस्कस करने जा रहे हैं अबाउट प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट से रिलेटेड सारी चीज़ें, साथ ही साथ 1950 से लेकर आज तक जितने भी प्रेसिडेंट रहे हैं उनकी थोड़ी सी ग्लिम्स, ठीक है। तो प्रेसिडेंट क्या होता है, कैसे ये काम करता है, उन सबके ऊपर बात करते हैं आज डिटेल में। सबसे पहले तो याद रखें, भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 52 कहता है कि देश के अंदर एक प्रेसिडेंट होगा जो देश का हेड होगा। He would be the first person of the nation, कि सबसे प्रायर अगर कोई पर्सन होगा तो वो प्रेसिडेंट ही होगा। कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 52। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत के संविधान के कौन से आर्टिकल के तहत प्रेसिडेंट की पोस्ट निर्धारित की गई है या प्रेसिडेंट, अ, की पोस्ट को मान्यता दी गई है, तो that would be 52, article 52। Comment करके मुझे बताना अगर आप हमारे रेगुलर वीडियोस देख रहे हो तो भारत के अंदर कितने, भारत के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कितने आर्टिकल्स हैं, ठीक है, वो मुझे कमेंट करके बताओ। और अगर आपको इसका जवाब नहीं पता है तो प्लेलिस्ट खोलना, वहां पे पॉलिटिकल साइंस होगा। पॉलिटिकल साइंस का फर्स्ट जो लेक्चर है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर है, मैंने वहां सारी चीजें पढ़ा रखी है। दूसरा देखिए, पहला क्वेश्चन तो ये बन गया, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा देखिए, भारत के अंदर जो प्रेसिडेंट की पोस्ट होती है उसको कंसीडर किया जाता है nominal head of the government. Government का नॉमिनल हेड, तो एक्चुअल हेड कौन होता है? ये होता है आपका प्राइम मिनिस्टर। देखो होता क्या है, अगर आप भारत के गवर्नमेंट के स्ट्रक्चर को समझेंगे तो यहाँ पे जो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत ही ज़्यादा वाइडर है। जैसे एक तो होती है पावर को सेंट्रलाइज्ड करके कोई पर्सन अपने हाथ में रखता है, जैसे राजा, राजा के पास सारी पावर अपने हाथ में होती है। ऐसे ही राजा को रिप्लेस किया गया था प्रेसिडेंट के थ्रू सबसे पहले इनिशियल फेज में, बट फिर उसके बाद में प्रेसिडेंट क्योंकि अकेला व्यक्ति सारा काम नहीं कर सकता तो उसने अपनी पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। जब उसने पावर डिस्ट्रीब्यूट किया तो फाइनली उसने अपने हाथ में ज्यादा पावर नहीं रखी, मैक्सिमम पावर जो उसने दे दी वो दे दी एक्चुअल हेड को, मतलब प्राइम मिनिस्टर को। और उसने एक तरीके से प्राइम मिनिस्टर को लीड कर रहा है, वो केवल वो उसको देख रहा है कि क्या ये काम ढंग से कर भी रहा है कि नहीं। तो एक्चुअल में तो हेड कौन हो गया? एक्चुअल हेड तो प्राइम मिनिस्टर हो गया, और नॉमिनल हेड किताबों में, लिखा हुआ कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा होगा, वो प्रेसिडेंट होगा। तो प्रेसिडेंट गवर्नमेंट का नॉमिनल हेड होता है। कोई भी नया लॉ बनेगा, कोई, कोई चेंजेस लेकर आने हैं कॉन्स्टिट्यूशन में या कोई नया स्कीम वगैरह है, तो वो बिना प्रेसिडेंट के कंसर्न में नहीं जा सकती, बिना उसके नहीं जा सकती वो चीज़। लेकिन लेकर के कौन आएगा, बनाएगा कौन, तो प्राइम मिनिस्टर होता है। इसके ऊपर भी एक पूरा का पूरा लेक्चर पढ़ने वाले हैं अपन, बट अभी पहले हम ये पढ़ेंगे कि आज प्रेसिडेंट क्या है, नॉमिनल हेड है गवर्नमेंट का, और एक्चुअल जो हेड मतलब हेड है या फिर उसको जो एडवाइजर है, प्रेसिडेंट अकेला जो काम करेगा क्या वो सब चीज़ों की नॉलेज रखेगा? नहीं रख सकता। इसीलिए उसने council of minister, prime minister को अपने साथ में रखा है और ये इसको एडवाइस करते हैं, उसी के हिसाब से ये एक्ट करते हैं। ठीक है, तो ये तो नॉमिनल हेड हो गई, ये एक्चुअल हेड हो गई। नेक्स्ट, हमारे यहाँ पे जो गवर्नमेंट के ऑर्गन्स होते हैं वो बेसिकली तीन ऑर्गन्स होते हैं। एक होता है लेजिस्लेचर, एक एग्जीक्यूटिव और एक जुडिशरी। इन तीनों का जो बेसिकली हेड होता है वो तो प्रेसिडेंट होता है, लेकिन यहाँ पे ये याद रखना आप कि ये जो एग्जीक्यूटिव है, ये जो लेजिस्लेचर है, लेजिस्लेचर में पार्लियामेंट को पूरा का पूरा पावर ट्रांसफर कर दिया प्रेसिडेंट ने, और एग्जीक्यूटिव में प्राइम मिनिस्टर को और उसके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को इसने पूरा का पूरा पावर शेयर कर दिया। जुडिशरी में सारा का सारा पावर शेयर कर दिया सुप्रीम कोर्ट को, ठीक है। लेकिन हेड एक्चुअल में तो अभी तक मतलब यही माना जाएगा कि प्रेसिडेंट इन तीनों ऑर्गन्स के ऊपर है। ये होते हैं बेटा गवर्नमेंट के ऑर्गन्स, ठीक है। अब देखो, जो भी एग्जीक्यूटिव काम होगा, मतलब प्राइम मिनिस्टर जो कुछ भी काम करेंगे, फाइनली उसके ऊपर जो सिग्नेचर वाला काम होगा, फाइनल जो अथॉरिटीज मिली जाएगी या कंसर्न एक्सेप्ट किया जाएगा, वो प्रेसिडेंट के थ्रू होगा। कोई भी लॉ बनेगा तो फाइनल सिग्नेचर किसके होंगे, प्रेसिडेंट के होंगे। All such things will be in the hand of president. तो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव के जितने भी एक्शंस होते हैं वो प्रेसिडेंट के थ्रू लिए जाते हैं, उन्हीं के नाम से लिए जाते हैं। साथ ही साथ जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, अगर आप किसी फॉरेन कंट्री के साथ साइन कर रहे हैं तो वो भी प्रेसिडेंट के थ्रू ही साइन होंगे। मतलब memorandum, memorandum of understanding, MOU क्या होता है पहले तो इसको समझ लो। एक तरीके का agreement between the two countries, या दो ग्रुप बोल सकते हैं, दो पॉलिटिकल पार्टीज बोल सकते हैं, दो के बीच में कोई एग्रीमेंट साइन होगा, जैसे कोई पीस ट्रीटी है या फिर कोई, कोई भी ऐसा एग्रीमेंट हम कर रहे हैं जिससे कि देश को, दोनों देशों को भला होने वाला है, तो ये दोनों साइन होंगे किसके थ्रू। जैसे अगर आपने हमारा यूट्यूब शॉर्ट देखा होगा तो हमने उसमें आपको बताया था कि कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ में मिलकर के आप वॉर प्रैक्टिस कर लेते हैं, अपने अपने वेपन्स को टेस्ट कर लेते हैं। आप कमेंट करके मुझे बताना कि कौन सी कंट्री के साथ में रिसेंटली हमने अरेबियन सी के अंदर, अ, टेस्टिंग किया है, इस तरह का वॉर प्रैक्टिस किया, तो वो भी, वो भी जो होगा वो भी एक एग्रीमेंट के बाद ही तो होगा। तो वो एमओयू कौन साइन करेगा, भारत की तरफ से प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो ये प्रेसिडेंट के नाम से होता है। ये हमारे देश का पहला व्यक्ति होता है, ठीक है, ये याद रखना, the first person of the nation would be president. हमारे देश के पहले प्रेसिडेंट कौन बने, राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अच्छा, इंटरिम प्रेसिडेंट भी यही थे और इलेक्टेड प्रेसिडेंट भी यही थे। इंटरिम क्या होता है? जब हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट नहीं थी, जब इनिशियली हमें आज़ादी मिली, आज़ादी मिलते ही हमारी पार्लियामेंट नहीं बनी, मतलब वहाँ पे इलेक्शंस नहीं हुए, तो सबसे पहले इंटरिम प्रेसिडेंट बनाया गया, खुद से ही आपस में सहमति से एक व्यक्ति को चुन लिया गया प्रेसिडेंट। तो वो जो पहले व्यक्ति बने वो भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। उसके बाद में जो सबकी सहमति से वोटिंग के थ्रू बने वो भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे। ठीक है, इसके बाद में करंट प्रेसिडेंट की आप बात करेंगे तो he is Shri Ramnath Kovind ji. ये 25 जुलाई 2017 को चुने गए थे हमारे देश के प्रेसिडेंट। ये याद रखिए आप, इंपॉर्टेंट है। He was elected as the president on twenty fifth of July 2017। इस बात को आपको याद रखना जरूरी है। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट, ये आपके कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं, पार्लियामेंट्री सिस्टम के हेड होते हैं। ठीक है, और एक तरीके से मैंने आपको बता दिया कि तीनों ऑर्गन्स के भी हेड होते हैं। इसके अलावा प्रेसिडेंट सुप्रीम कमांडर होते हैं आर्मी के, चाहे नेवी हो, चाहे एयरफोर्स हो, चाहे इंडियन आर्मी हो, इनके हेड कौन होंगे? प्रेसिडेंट। मतलब अगर ये मान के चलें कि कहीं भी अगर लड़ाई हो रही है तो जो हमारे यहाँ पे डिफेंस मिनिस्टर हैं वो तो होंगे ही होंगे, इसके अलावा आर्मी चीफ होंगे वो भी होंगे, ठीक है, लेकिन उसके भी ऊपर जो होंगे ना वो होंगे प्रेसिडेंट। तो सबसे पहले कौन आता है? प्रेसिडेंट। ये भी याद रखें आप। प्रेसिडेंट का तो खैर कोई तोड़ ही नहीं है, उनको तो कंपीट कर ही नहीं, किया ही नहीं जा सकता। भारत के पहले व्यक्ति है, मतलब सब सबसे पहले वो है, उसके बाद में सब कुछ है। ये रिप्रेजेंट करते हैं हमारे, मतलब ये मान के चलें कि कभी भी अगर कोई भी ऐसी समस्या होती है जहाँ पे सरकार है, सरकार गिर गई, नहीं है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो जो आंसरेबल जिसके लिए होंगे लोग, चाहे सरकार के लिए हों, चाहे सरकार की तरफ से कोई हो, पुलिस हो, पीस मेंटेन करना, कुछ भी हो, तो सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछेंगे, अगर कहीं गवर्नमेंट भी नहीं खत्म हो गई तो भी उसके लिए प्रेसिडेंट ही हैं जो उस पर, उस एरिया पे कंट्रोल अपना एस्टेब्लिश करेंगे। तो यहाँ पर ही represents the notion but does not rule it. वो नोशन रिप्रेजेंट करते हैं, फाइनल अथॉरिटीज उस पर होती है, सिग्नेचर वो करते हैं, बट कभी भी वो खुद से रूल नहीं करते हैं, मतलब गवर्नमेंट वो नहीं चलाते। गवर्नमेंट चलाने के लिए प्राइम मिनिस्टर को रखा है, लेकिन यहाँ मान के चलिएगा रिप्रेजेंटेशनशिप वो नहीं कर रहे, लेकिन इनडायरेक्टली रूल उन्हीं का होता है। रियल पावर तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के पास में होती है। समझो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास में कैसे होगी, जैसे मैंने अलग-अलग डिपार्टमेंट बता दिए, फाइनेंस हो गया, हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, रिसोर्सेज हो गया, जो कुछ भी जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उन सब के ऊपर एक एक मिनिस्टर होगा। उन मिनिस्टर्स को प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करता है, प्रेसिडेंट उनको चुनता है। मतलब देखो, प्राइम मिनिस्टर इलेक्टेड होगा, ये बात जानते हो तुम कैसे? लोकसभा में जिस भी पॉलिटिकल पार्टी के जो लोग होंगे, सबसे ज्यादा जिस पॉलिटिकल पार्टी से लोग आएंगे वो अपना हेड चुन लेते हैं, उसको प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर देता है। अब उसके एडवाइस से प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, प्राइम मिनिस्टर बोलेगा भाई मुझे ये ये लोग चाहिए मेरे मेरी मेरे मिनिस्टर्स के तौर पर। तो यहां पर इस तरह से यहां पे सेट किसने किया, एडवाइस प्राइम मिनिस्टर ने किया, बट चुनेगा कौन, प्रेसिडेंट। तो यहां पर इसने वही कहा कि एक्चुअल में रियल पावर तो किसके पास में होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, लेकिन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी कौन अपॉइंट कर रहा है, प्रेसिडेंट। मेरे हिसाब से यहां तक तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। चलिए आगे देखते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि प्रेसिडेंट को इलेक्ट कौन-कौन करेगा। देखो, प्रेसिडेंट के लिए भी सीक्रेट बैलेट होता है, उस सीक्रेट बैलेट में वोटिंग्स होती हैं। इस वोटिंग को कौन-कौन इसमें पार्टिसिपेट करता है, तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। जो भी पार्लियामेंट के मेंबर होंगे एक तो वो करेंगे, ठीक है, पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के मेंबर, लोकसभा के हों चाहे राज्यसभा के हों, ठीक है। इसके अलावा जितने भी लेजिस्लेटिव असेंबलीज होंगी, लेजिस्लेटिव असेंबली क्या होती है, हर राज्य के अंदर जैसे आपके सीएम को चुनते हो ना आप, तो जो भी, जो भी वहां पर सीएम की गवर्निंग बॉडी में पार्ट ले रहे हैं या स्टेट इलेक्शंस, जो स्टेट, अ, गवर्नमेंट है उसके अंदर जितने भी लोग चुने जा रहे हैं वहां की जनता के थ्रू, वो लोग भी इसमें इसकी वोटिंग के लिए पार्टिसिपेट करते हैं। यहां पर थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट चीज है समझना अच्छे से कि यहां पर हर एक वोट की वैल्यू एक नहीं होती। जैसे मैंने कहा आपको कि पर पर्सन पर वोट होता है, one vote is equals to one value, है ना, एक वोट का एक वैल्यू। लेकिन प्रेसिडेंट वाले केस में ऐसा नहीं होता, हर एक वोट की वैल्यू इस बात से तय की जाती है कि वो जो व्यक्ति वोट डाल रहा है वो कितने लोगों से रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव बनकर के आया है। मतलब जैसे प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर पूरे देश के अंदर एक ही है, उसको बहुत सारे लोगों ने चुन के भेजा है। तो ऐसे में वो व्यक्ति जब वोट डालेगा प्रेसिडेंट के लिए तो ऐसा माना जाता है कि जिसने भी, जिसको भी प्राइम मिनिस्टर ने अपना सपोर्ट दिया वो व्यक्ति डैम श्योर प्रेसिडेंट बन जाता है, क्योंकि उसके वोट की वैल्यू ज़्यादा होती है कंपेरेटिवली इन सब लोगों के। तो देखो मैंने आपको कहा कि पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के जितने भी लोग हैं वो वोट डालेंगे, जितने भी भारत के अंदर लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, लेजिस्लेचर मतलब जितने भी लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभाएं हैं, हर राज्य में एक विधानसभा होगी लगभग, जो कि ये तय करेगी कि उसके अंदर जिसको भी मेजॉरिटी मिली है वो उस राज्य का चीफ मिनिस्टर बन जाए। तो वो जो भी मेंबर्स हैं वो सारे इसके लिए वोट डालेंगे। अब सुनना एक और इंपॉर्टेंट चीज, इलेक्टेड मेंबर्स और legislative assembly of Delhi and पुदुचेरी, ये याद रखो ये यूनियन टेरिटरीज हैं। यहाँ पर यूनियन टेरिटरीज में कभी भी स्टेट गवर्नमेंट के जैसे इलेक्शंस नहीं होते, लेकिन these are the exception case के दिल्ली के अंदर भी लेजिस्लेटिव असेंबली है और पुदुचेरी में भी लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो इनके मेंबर्स भी, जैसे अरविंद केजरीवाल भी वोट डालेंगे अब, तो ऐसे में ये भी इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं प्रेसिडेंट के। अच्छा, एक थोड़ा सा अगर आपसे डीपली क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो थोड़ा सा आप याद रखें, ये वाला, ये जो सेक्शन दिया हुआ है कि दिल्ली एंड पुदुचेरी के लोग भी लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर भी इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे, ये कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत है? तो सत्तरवें संविधान संशोधन के तहत है, जो कि 1992 के अंदर इनैक्ट हुआ। ठीक, अब दोबारा सुनो, कौन-कौन? पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के लोग, राज्य की जितनी भी असेंबलीज हैं उन सभी के लोग, और यूनियन टेरिटरी में से दिल्ली और पुदुचेरी के लेजिस्लेटिव असेंबली के लोग इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। दोबारा सुन लेना कि यहां पर ये यूनियन टेरिटरी है। यूनियन टेरिटरी का मतलब होता है जहां पे खुद की कोई सरकार नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद यहां पर लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, इसलिए इनके लोग भी पार्टिसिपेट करेंगे। ठीक है, तो ये वाला भी मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। कुछ और चीजें भी हैं, उनको भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जैसे यहां पे अगर प्रेसिडेंट की बात करते हैं तो जो इलेक्शंस होते हैं यहां पे हर पांच साल में होते हैं। इसके लिए फॉर, अ, अच्छा एक चीज और बताता हूं इसके लिए, कई बार ऐसा होता है, कई जगह ऐसी होती है जहां पे जो इलेक्शंस होते हैं वो इलेक्शंस कई बार मतलब पीपल कैन री इलेक्ट, बट हमारे प्रेसिडेंट अभी तक ऐसा एक ही केस है जहां पे कोई व्यक्ति रिपीट में प्रेसिडेंट बन गया हो। अभी बताऊंगा मैं पूरे डिटेल में। बाकी कितनी बार हमारे यहाँ पे प्रेसिडेंट बन सकते हैं तो दैट इज थ्री टाइम्स, तीन बार लगातार प्रेसिडेंट बन सकते हैं, बट ऐसा होता नहीं है, बहुत ही रेयर केस है। देखो यहाँ लिखा हुआ है elected for five years but eligible for immediate re election. हमारे यहाँ पे दोबारा बन सकता है वो व्यक्ति अगर चाहे तो, तीन बार मैक्सिमम बन सकता है। अमेरिका के अंदर दो बार बन सकता है, दो बार, वहां पे चार चार साल के लिए होते हैं, हमारे यहाँ पांच साल के लिए होते हैं। लेकिन ऐसा केवल एक बार हुआ है हमारे यहाँ कि री इलेक्शन हो जाए और वो बन जाए। The president can be removed from the post in case of found any violation of constitution. President को उसकी जगह से, उसकी पोस्ट से भी हटाया जा सकता है अगर उसको लगता है, अगर पाया जाता है कि उसने कोई ऐसा काम किया है जो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं होना चाहिए, तो उसको हटाया जा सकता है। इसको कहा जाता है इंपीचमेंट। क्या कहा जाता है? इंपीचमेंट। ठीक है, बट ये काफी मुश्किल होता है और लगभग नहीं होता।
ठीक है। अच्छा, कैसे होगा इंपीचमेंट, अभी मैं पढ़ाऊंगा वो टॉपिक तो तुम्हें समझ में आ जाएगा बहुत सही। प्राइम मिनिस्टर को हटाने के लिए नो कॉन्फिडेंस और प्रेसिडेंट को हटाने के लिए इंपीचमेंट, ये छोटे-छोटे दो क्वेश्चंस भी याद रख लेना। प्रेसिडेंट के साथ-साथ अपॉइंट किया जाता है वाइस प्रेसिडेंट को। जब कई बार ऐसा होता है कि प्रेसिडेंट की डेथ हो जाए तो उसका सारा का सारा काम किसके कंधों पर आ जाता है, वाइस प्रेसिडेंट के कंधों पर आ जाता है। वो रिजाइन कर दे, इंपीचमेंट हो जाए या कोई भी ऐसी सिचुएशन हो जाए जिसमें अवेलेबल ना हो प्रेसिडेंट, कहीं विदेश यात्रा पे गए हैं तो देश के अंदर प्रेसिडेंट के जो भी काम है वो सारे के सारे वाइस प्रेसिडेंट उसको डील करेंगे। कौन है हमारे वाइस प्रेसिडेंट, कमेंट करके मुझे बताइएगा, ठीक है। इसके अलावा वाइस प्रेसिडेंट की seat is vacant then the chief justice of India acts as the president of India. ये बात आप मान के चलें। हमारे दिमाग में प्रश्न बहुत आते हैं। मैंने कहा कि हेलीकॉप्टर में जा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं, सर हेलीकॉप्टर में जा रहे हैं, प्रेसिडेंट की डेथ होगी तो कौन आएंगे? फिर मैं कहता हूँ वाइस प्रेसिडेंट आएंगे। फिर बोले सर दोनों साथ जा रहे हैं तो कौन आएंगे? तो फिर आप कहोगे, मैं कहूँगा कि दोनों साथ जा ही नहीं सकते। हमेशा ये रूल है कि कोई भी ऐसा ओहदा जो बहुत इंपॉर्टेंट है और दो अगर पैरेलल व्यक्ति हैं तो दोनों एक साथ कभी नहीं जाएंगे, क्योंकि इसमें रिस्क ज़्यादा रहता है। तो ऐसे में फिर तुम कहोगे सर नहीं अगर ऐसा हो जाए तो, तो फिर उस तो का जवाब ये है कि प्रेसिडेंट भी नहीं है और वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है, तो फिर chief justice of India act करेंगे एज the president. अब ये मत पूछिएगा कि वाइस चीफ जस्टिस भी नहीं हो तो क्या होगा, ऐसा बहुत ही रेयर है। बट अगर फिर भी ऐसा होता है तो इंस्टेंट वहां पे, वैसे तो इसके इन बिटवीन भी प्रेसिडेंट नहीं तो वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट नहीं तो chief justice, in between election के थ्रू आप प्रेसिडेंट बना लेंगे। नहीं बना पाते हैं तो फिर वो जो जजेस होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस होते हैं, उन्हीं में से किसी को पहले चीफ जस्टिस बनाया जाएगा और फिर चीफ जस्टिस के बाद में वो एक्ट करेगा एज अ प्रेसिडेंट। ठीक, ये चीजें मेरे हिसाब से समझ में आ गई होगी तुम्हें। और देखिए आगे, अब बात करते हैं हम इलेक्शंस के ऊपर। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ये जो इलेक्शन होते हैं बेसिकली ये इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं। डायरेक्ट इलेक्शन, इनडायरेक्ट इलेक्शन के बीच में सबसे बड़ा अंतर है कि जो इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं उसमें जनता का पार्टिसिपेशन डायरेक्ट नहीं होता। मीन्स जो जनता है वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनेगी और रिप्रेजेंटेटिव्स चुनेंगे प्रेसिडेंट को, तो वो हो गया इनडायरेक्ट इलेक्शन। अब इस इनडायरेक्ट इलेक्शन में कौन-कौन पार्टिसिपेट करता है, ऊपर मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि जितने भी इलेक्टेड मेंबर्स हैं पार्लियामेंट के, लेजिस्लेटिव असेंबली के, दिल्ली और पुदुचेरी के लेजिस्लेटिव असेंबली के members would be, uh, giving the, will, will be the voters. Okay, इसके अलावा कोई नॉमिनेट मेंबर नहीं होता। नॉमिनेट का मतलब क्या होता है, जैसे किसी पर्सन को अपॉइंट कर दिया गया कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मेरी एडवाइजरी में किसी कॉलेज का कोई प्रोफेसर है वो मुझे चाहिए as a adviser council of ministers में, तो वो पर्सन नहीं इसमें चुना जाएगा, जो भी इलेक्टेड है ना वो होंगे। इसके अलावा ये वाला पॉइंट थोड़ा अच्छे से समझना कि takes oath in presence of chief justice.
प्रेसिडेंट की चुनने के बाद वाइस प्रेसिडेंट को चुना जाता है। अब यहाँ पर पैरेलल उसको शपथ कौन दिलाए, ये एक बड़ा किस्सा होता है। तो चीफ जस्टिस जो होंगे देश के, उनकी प्रेजेंस में ऑथ होगी, ऑथ के अंदर वो उनको शपथ दिलाएँगे। अधिकतर जगह पर यही रूल चलता है कि जो ऑथ दिलाता है वही रिजाइन एक्सेप्ट करता है। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही किस्सा है, लेकिन इसमें एक स्टेप और है। प्रेसिडेंट को अगर रिजाइन करना है तो प्रेसिडेंट रिजाइन देंगे अपना वाइस प्रेसिडेंट को, और वाइस प्रेसिडेंट अगर नहीं है तो फिर वो देंगे चीफ जस्टिस को। यहाँ पर ये थोड़ा सा अच्छे से आप याद रखें। और चीफ जस्टिस को शपथ कौन दिलाता है? प्रेसिडेंट दिलाते हैं। तो चीफ जस्टिस को अगर रिजाइन करना है तो वो प्रेसिडेंट को रेजिग्नेशन लेटर देंगे अपना, ठीक है। अब सुने अच्छे से कि जो ऑथ सेरेमनी है, उस ऑथ सेरेमनी में चीफ जस्टिस होंगे और वो उनको शपथ दिलाएँगे। अगर वो एब्सेंट हैं तो चीफ जस्टिस की जगह पर जो सीनियर मोस्ट जज होगा वही व्यक्ति ऑथ दिलवाएगा प्रेसिडेंट को। सेम वैसे ही जैसे अभी अपन ने देखा कि यहाँ पे कि चीफ जस्टिस भी अगर एक्सपायर हो जाते हैं, प्रेसिडेंट भी नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है, तो फिर जो सीनियर मोस्ट जज होगा वो प्रेसिडेंट के तौर पर इनेक्ट करेंगे देश में। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें कि ये जो प्रेसिडेंट होते हैं कितने टाइम के लिए कैसे काम करते हैं, तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि under the article 6 president hold करते हैं अपना ऑफिस 5 साल के लिए, जो कि हमने ऊपर अभी डिस्कस किया। भारत के अंदर 5 साल, यूएसए के अंदर 4 साल। अब अगर इन बिटवीन इनकी डेथ हो जाती है तो vice president will play the role of president, already जान चुके हो। लेकिन अगर इनको रिजाइन करना हो, प्रेसिडेंट को रिजाइन करना हो अपने ऑफिस से, तो वो रिजाइन करेंगे किसको? वाइस प्रेसिडेंट को। वाइस प्रेसिडेंट नहीं है अगर, वो भी नहीं है अगर, तो फिर वो रिजाइन देंगे अपना चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, सुप्रीम कोर्ट के। ठीक है, ये बात यहाँ तक मेरे हिसाब से तुम्हें समझ में आ गई होगी। इसके बाद आप इंपीचमेंट मोशन देखो, आर्टिकल याद रखना है इसका। प्रेसिडेंट को अगर टाइम से पहले हटाना है तो आर्टिकल 61 कहता है कि आप अगर कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन करते हुए पाए जाते हैं तो आपको हटाया जा सकता है। कैसे? पहले तो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इनके अगेंस्ट में एक प्रपोजल लेकर आएगी, मतलब बिल लेकर आएगी। उस बिल को रखने के लिए भी उस बिल पे कम से कम वन बाय थ्री मेंबर्स के साइन होने चाहिए, और उस बिल को पास करने के लिए टू बाय थ्री मेंबर्स मतलब उसके सपोर्ट में होने चाहिए दोनों हाउसेज में। बिल लेकर आने के लिए कम से कम वन बाय थ्री और उसको पास करने के लिए कम से कम टू बाय थ्री, ये होना कंपलसरी है। फिर दोनों हाउसेज में जाएगा और फिर इंपीचमेंट इनका हो सकता है।
कैसे ये वैकेंसी होती है? देखो, अब प्रेसिडेंट को अगर हटाना है, प्रेसिडेंट अगर हट गए हैं, नया प्रेसिडेंट चुनना है, तो कैसे कि अगर वैकेंसी आ जाती है, डेथ हो जाए, रेजिग्नेशन हो जाए, रिमूवल हो जाए, vice president would be the head of the nation that time. अगर चीफ जस्टिस अवेलेबल हैं, अगर वो नहीं तो फिर जो सीनियर मोस्ट जज हैं वो एक्ट करेंगे एज द प्रेसिडेंट, ठीक है। और इलेक्शन को करवाने के लिए कम से कम, मतलब आप मैक्सिमम कितना टाइम ले सकते हो, छह महीने। तो छह महीने के अंदर अंदर कम से कम ये जो प्रेसिडेंट का वैकेंसी है, वो जो लेफ्ट हुआ है, वो जो प्लेस खाली हुआ है, उसको भरेंगे आप। प्रेसिडेंट की in such condition if president is not there in president office, then यहां पर चीफ जस्टिस, उसके पहले वाइस प्रेसिडेंट, चीफ जस्टिस भी नहीं तो सीनियर मोस्ट जज, और फिर छह महीने के अंदर अंदर तो आपको प्रेसिडेंट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो ये आप याद रखें। अब इनकी जो पावर है, अब पावर किसकी? अपॉइंटमेंट की। किन किन को ये अपॉइंट करते हैं तो आप जानते हो, प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं, चीफ जस्टिस को अपॉइंट करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के दूसरे जजेस को चीफ जस्टिस के एडवाइस पर अपॉइंट करते हैं, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को और हाई कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करते हैं। कौन? प्रेसिडेंट। तो इनका रेजिग्नेशन भी कौन लेंगे? लगभग इनका अधिकतर का रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट के पास ही जाता है। यूपीएससी, यूपीएससी के जो चेयरमैन हैं और उसके जो मेंबर्स हैं उनको भी कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। जैसे आईएएस, आईएएस सीधे सीधे अपॉइंटेड होते हैं बाय the president. ये याद रखना, जितने भी इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज के मेंबर होंगे वो प्रेसिडेंट के थ्रू अपॉइंट होते हैं, प्रेसिडेंट ही उनको अपॉइंट करते हैं, याद रखना। तो इनका रिजाइन भी कौन लेंगे? प्रेसिडेंट ही, ठीक है। इसके अलावा यूपीएससी जो कि एक सिलेक्शन बोर्ड है, वो बेसिकली इनके मेंबर्स और इनके जो चेयरमैन होंगे उसको भी अपॉइंट कौन करेगा? प्रेसिडेंट ही। ऐसे ही, अ, जो भी जनरल्स होते हैं, कंप्ट्रोलर और ऑडिटर जनरल, इनको भी अपॉइंट कराया जाएगा किसके थ्रू? प्रेसिडेंट के थ्रू। जो भी अटॉर्नी जनरल होते हैं, जितने भी मान के चलें अकाउंट्स, ऑडिट, डिफेंस, इनके सबके जो चीफ होंगे उन सभी को अपॉइंट करने वाले भी प्रेसिडेंट होंगे, ठीक है। इलेक्शन कमीशन के चीफ जो भी होंगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनको भी अपॉइंट किया जाएगा। टोटल जो कमेटी होती है उसके अंदर तीन मेंबर होते हैं, वो तीनों के तीनों अपॉइंटेड होते हैं by the president. Election commission और जितने भी गवर्नर हैं हमारे स्टेट्स में, यूनियन टेरिटरीज में, उन सभी को भी अपॉइंट किया जाता है किसके थ्रू? प्रेसिडेंट के थ्रू।
यहाँ गवर्नर जनरल मैं आपको बता चुका हूँ। ओके, यहाँ पे नेक्स्ट, जो भी लोकसभा, जो भी राज्यसभा, स्टेट असेंबलीज, स्टेट असेंबलीज में तो हालांकि गवर्नर के हाथ में चला जाता है सब कुछ, बट अगर कभी भी ऐसा होता है कि गवर्नमेंट डिसॉल्व हो गई किसी स्टेट में, सॉरी किसी कं-, मतलब हमारी कंट्री के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो डिसॉल्व हो जाती है, रिज़ाइन हो जाए प्राइम मिनिस्टर का, या फिर डेथ हो जाए उनकी, रिज़ाइन कर दें, डेथ हो जाए, या फिर उनको हटा दिया जाए, हटाया भी तो जा सकता है अगर पता चले कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं कर रहे, उनको हटा दिया गया, तो यहाँ पर ये याद रखना कि कम से कम इस तरह की कंडीशन में, लोकसभा के डिसॉल्व होने की कंडीशन में प्रेसिडेंट ही हैं जो उसको होल्ड करते हैं। ऐसा हालांकि इमरजेंसी पावर में आप यहाँ पे अभी पढ़ेंगे नीचे कि इमरजेंसी पावर में उनका ये काम होता है कि वो दोनों हाउसेस जो होंगे उन दोनों हाउसेस को संभालेंगे। ही कैन समन और prorogue the sessions of the two houses and can be dissolved. जैसे मैंने आपको बताया कि डिसॉल्व करना है लोकसभा को तो भी वो करेंगे, अगर स्टार्ट करना है, खत्म करना है दोनों हाउसेस को, लोकसभा और राज्यसभा को, तो भी ये करेंगे। इसके अलावा राज्यसभा के 12 मेंबर्स को चुनना, नॉमिनेट करना, मतलब जिन जिन लोगों को चाहते हैं राज्यसभा के अंदर, प्रेसिडेंट के पास में पावर होती है कि वो राज्यसभा के अंदर तो 12 लोगों को और लोकसभा के अंदर 2 लोगों को अपने हिसाब से नॉमिनेट कर सकते हैं कि भैया इन लोगों को भी वहां पर रखो आप, तो ये भी इसका पावर होता है। जितने भी मनी बिल होते हैं पार्लियामेंट के अंदर प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन के बाद ही, मतलब प्रेसिडेंट को रिकमेंड करेंगे, प्रेसिडेंट उस पर साइन करेंगे, देन आफ्टर वो चीज़ अप्रूव होगी। इसके बाद में अगर प्रेसिडेंट की पावर्स की बात करें कि प्रेसिडेंट के पास में क्या-क्या पावर रहेगी, तो प्रेसिडेंट, जैसे कई बार ऐसा होता है कि अगर मैं जुडिशरी के हिसाब से बात करूं तो अगर पावर प्रेसिडेंट के पास में इस तरह की रहती है कि सुप्रीम कोर्ट ने भी अगर कोई सज़ा दे दी तो प्रेसिडेंट कैन रिड्यूस इट, तो प्रेसिडेंट उसको रिड्यूस कर सकता है, किसी को मौत की सज़ा दे दी तो उसको कम कर सकता है, लाइफ लॉन्ग इंप्रिजनमेंट दे सकता है, या फिर छोड़ भी सकता है, कई बार ऐसा भी होता है, लेकिन ऐसा इंटरफेयर नहीं करता मैक्सिमम टाइम में फाइनली। लेकिन ये ज़रूर होता है कि अगर किसी को फांसी की सज़ा दे रहे हैं ना, हैंग टिल डेथ दे दिया गया, तो एक ना एक बार तो वो जो व्यक्ति है वो ट्राई ज़रूर करेगा कि उस व्यक्ति को, अ, वो प्रेसिडेंट के पास में अपील करे जिससे कि उसकी सज़ा कम हो जाए। तो ये वाली चीज़ें भी इसमें देखी जाती हैं। सुप्रीम कमांडर होता है डिफेंस फोर्सेस का, ऑलरेडी तुम जानते हो, ये चीफ अपॉइंट करता है आर्मी का, नेवी का, एयरफोर्स का, ये भी बात तुम्हें मैंने ऊपर बता दी। कई बार ऐसा भी होता है कि पार्लियामेंट के अंदर कई बार ऐसी कंडीशन आ जाती है जब पार्लियामेंट की पावर्स को वापस से लेना पड़ जाता है प्रेसिडेंट को। क्यों? क्योंकि जब वॉर हो जाएगी तो वॉर के दौरान अलग-अलग जगह पर अलग-अलग स्टेट अपने-अपने हिसाब से काम करेंगे, तो उस कंडीशन में प्रेसिडेंट पार्लियामेंट को डिसॉल्व करता है और अपने पास में वो पावर ले लेता है, जिसको इमरजेंसी कहते हैं अपन, अपन अभी पढ़ेंगे। कई बार ऐसा भी होता है पीस को मेंटेन करने के लिए भी वो पार्लियामेंट को आ, अपने अप, पास में रख लेता है, मतलब पार्लियामेंट की पावर को अपने पास में वापस से ले लेता है जो उसने दे दी होती है प्राइम मिनिस्टर को।
ऐसी कंडीशंस आपको देखने को मिलती है और उस टॉपिक को कहते हैं हम इमरजेंसी पावर। प्रेसिडेंट की नॉर्मल पावर थी ऊपर वाली, ये है आपकी इमरजेंसी पावर। सबसे पहले आपको आर्टिकल याद रखना है, आर्टिकल 52, 352, आर्टिकल 356 और आर्टिकल 360, इन ची-, तीनों चीजों को आपको अच्छे से याद रखना है। आर्टिकल 352 कहता है नेशन के अंदर इमरजेंसी आ जाए किसी भी तरीके से, पड़ोसी देश ने अटैक कर दिया या आप पे अटैक हो सकता है, ऐसी आपको प्रोबेबिलिटी है, या फिर कोई एक्सटर्नल इन्वेशन हो जाए या फिर इंटरनल पीस खत्म हो जाए, ऐसे में आप यहाँ पे इमरजेंसी लगा सकते हो। यहाँ पर यह भी आप याद रखें, ऐसा हमने देखा है 62, 71 और 75 के अंदर, ठीक है, जब हमारी लड़ाई हुई किसके साथ, पाकिस्तान के साथ में, पाकिस्तान के साथ में और चाइना के साथ में, तो ये दोनों कंडीशन तो वो हैं, ये पाकिस्तान के साथ में होगी। तो ऐसे में तीन टाइम ऐसा हुआ है जब इमरजेंसी लगी है। स्टेट इमरजेंसी, किसी जगह पर chief justice sorry chief minister मर गया, चीफ मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया, या फिर वो ऐसा माना गया, कल्पित पाया गया कि वो कैपेबल नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं कर रहा, तो स्टेट, स्टेट इमरजेंसी लग सकती है। तो that would be 356 article याद रख लेना, इसका आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है जैसे श्रीलंका में हो गया, ऐसा पाकिस्तान में भी हो गया कि आपके पास में इकोनॉमिकली आप बहुत बैकवर्ड हो गए, इकोनॉमिकली आपका जो मनी का वैल्यू है वो लगातार डिसॉल्व होता जा रहा है, डिक्रीज होता जा रहा है, तो ऐसे में भी उसको स्टेबल करने के लिए भी आप फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा सकते हो। वो भी आ, किसी के हाथ में होता है, इमरजेंसी के अंदर काम में आता है, प्रेसिडेंट के हाथ में होता है। आर्टिकल 360 यही कहता है। आपने आपके पास में आ, जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो कम हो गए, गोल्ड रिजर्व्स हैं वो कम हो गए, तो all such can be maintained by president. लेकिन उसको क्या, कैसे करना होगा मेंटेन, फाइनेंशियल पावर के साथ में करना होगा, तो ये भी आप याद रखें। हमारे यहाँ पे अब जो हम पढ़ने वाले हैं that is the list of president of India. यहाँ पे रामनाथ कोविंद जी, प्रणब मुखर्जी, इसमें से आपको लेटेस्टली, मतलब अगर मैं नॉर्मली आप सारा नहीं पढ़ना चाहो तो आप एक तो इनको याद कर लीजिएगा, ये थोड़ा सा आपको याद रहने चाहिए। रामनाथ कोविंद जी आपको याद रहने चाहिए, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जी आपको याद रहनी चाहिए, ए पी जे अब्दुल कलाम आपको याद रहनी चाहिए और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये तो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनसे क्वेश्चन बन सकते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम की बहुत सारे अचीवमेंट्स हैं, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल पहली महिला राष्ट्रपति हैं और रामनाथ कोविंद जी रिसेंट हैं। तो अभी अगर हम cuet के हिसाब से बात करें तो हालांकि पढ़ने तो हमें सारे ही हैं, बट उसके बावजूद भी ये ज़रूरी है कि ये प्रोमिनेंट आप याद रखें। राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में मैंने आपको बता दिया था पहले भी कि Rajendra Prasad ji basically first president रहे हैं भारत के, तो इसलिए इनको थोड़ा सा आप डिटेल में पढ़ें तो ज़्यादा अच्छा। चलिए हम थोड़ा सा अब और इनके बारे में वन बाय वन देख लेते हैं एक बार। तो ये हमारे सामने आ गई है लिस्ट जिसमें हम बात करने जा रहे हैं प्रेसिडेंट्स की जो 1947 या 50 से अब तक रहे। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले 47 हटा करके अगर आप इसको 50 करते हो तो भी ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इंटरिम प्रेसिडेंट भी रहे थे हमारे। सो, यहाँ पे सबसे पहले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी 62 तक रहे, वॉज द फर्स्ट प्रेसिडेंट। अब एक बार टेन्योर देखो इनका, आप इनका टेन्योर देखें एक बार आप, तो लगभग पांच साल पांच साल दोनों हो गए। तो इसके अंदर ये वो व्यक्ति हैं जिस, जिसने अपना टेन्योर सबसे ज्यादा पूरा किया। फिर इसके बाद में सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी 62 से 67 तक सेकंड प्रेसिडेंट रहे। फिर जाकिर हुसैन, इस तरह से सारी की सारी आपकी ये लिस्ट चलती जाएगी। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा जिसमें इंपॉर्टेंट है मैं वो बता देता हूँ, क्योंकि ऐसे तो लेक्चर बड़ा हो जाएगा और फिर आप देखेंगे नहीं। ये वाला इंपॉर्टेंट है, एपीजे अब्दुल कलाम जी इलेवेंथ प्रेसिडेंट थे, इसरो के अंदर, डीआरडीओ के अंदर वर्क कर चुके हैं, साइंटिस्ट थे और इनके साथ में बहुत सारे अचीवमेंट्स और जुड़ी हुई है। ब्रह्मोस मिसाइल इनके साथ जुड़ी है, इसलिए इनको मिसाइल मैन भी कहा जाता है। ब्रह्मोस के बाद में हम न्यूक्लियर वेपन्स की जो लिस्ट है या जिनके पास में जो न्यूक्लियर पावर्स हैं उसकी लिस्ट में हमारा नाम आया था, तो ये वाले व्यक्ति बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रतिभा पाटिल जी, ये हमारी ट्वेल्थ प्रेसिडेंट थी, फर्स्ट विमेन जो कि प्रेसिडेंट रही वो भी यही है। 2007 से लेकर 2012 तक का टेन्योर इनका रहा। फिर प्रणब मुखर्जी थर्टींथ और इसके बाद में अभी फोर्टीन्थ रामनाथ कोविंद जी जो कि बिहार के गवर्नर रह चुके हैं। जब वो प्रेसिडेंट नहीं थे तो वो गवर्नर थे। याद रखें प्रेसिडेंट की एलिजिबिलिटी, उसमें एक सबसे बड़ी एलिजिबिलिटी होती है कि ही और she can not be hold the post या प्रॉफिटेबल पोस्ट और एनी पॉलिटिकल पार्टी, किसी पॉलिटिकल पार्टी में नहीं होनी चाहिए और कोई प्रॉफिटेबल पोस्ट पे नहीं होनी चाहिए वो। तो ये प्रेसिडेंट की एलिजिबिलिटी होती है कि 35 साल कम से कम आपकी एज होनी चाहिए। साथ ही साथ याद रखें आप, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 58 कहता है कि कुछ कंडीशन ऐसी होती है जिनके हिसाब से जब प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा तो कुछ ये चीजें कम से कम वो क्वालिफिकेशन पूरी करने चाहिए। लोकसभा के अंदर मेंबर के पास में जो क्वालिटी होती है, मेंबर बनने की जो क्वालिटी होती है वो प्रेसिडेंट के पास में होनी चाहिए। ठीक है कि प्रॉफिटेबल पोस्ट पे ना हो, जनता की सेवा की होनी चाहिए, साइंस, कॉमर्स, आर्ट किसी फील्ड में उन्होंने अच्छा काम किया होना चाहिए। ठीक है, सिटीजन ऑफ इंडिया कंपलसरी है, साथ ही साथ मेंटली डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए, ये कई सारी चीज़ें हैं। इसमें एक चीज़ और जुड़ जाती है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी से उनका संबंध नहीं होना चाहिए। ऑलरेडी हालांकि आप जानते होंगे कि प्रतिभा देवी सिंह पाटिल हों चाहे प्रणब मुखर्जी हों, ये कांग्रेस के रहे हुए बड़े नेता थे। लेकिन फिर से मैं याद दिला दूं कि जब वो प्रेसिडेंट के लिए अपना नॉमिनेशन फिल करते हैं तो सबसे पहले उनको अपनी पॉलिटिकल पार्टी से रिजाइन देना होता है, उसके बाद ही वो अपना नॉमिनेशन फिल कर सकते हैं। ठीक है, तो अमूमन हमारे यहाँ देखा जाता है कि स्टेट गवर्नमेंट के अंदर हो चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर हो, वो कोई जॉब नहीं करते हुए होने चाहिए, उनका मेन मकसद सेवा होना चाहिए। हमारे यहाँ पर एक चीज़ और देखी जाती है कि जब प्रेसिडेंट अपॉइंट किया जाता है ना, तो प्रेसिडेंट बेसिकली कुछ ना कुछ पहले ही या तो गवर्नर की पोस्ट पे होता है कहीं ना कहीं, या फिर उसने बहुत अच्छे अचीवमेंट्स गेन किए हुए होते हैं। जैसे अगर मैं ए पी जे अब्दुल कलाम की बात करूं तो उनके बहुत सारे अचीवमेंट थे, इसलिए उनको उस पोस्ट पे रखा। मैंने बताया था साइंस, कॉमर्स, आर्ट, किसी ना किसी फील्ड में आपके अचीवमेंट्स होने चाहिए, या फिर आप गवर्नर वगैरह हो कहीं के तो आपको ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है कि आपको अपॉइंट कर दिया जाता है एज अ प्रेसिडेंट, मतलब ऑब्वियसली इलेक्शन के बाद ही होंगे ना। कुछ फैक्ट्स और देख लेते हैं यहाँ पे, इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। हमारे यहाँ पे टिल डेट सेवन प्रेसिडेंट ऐसे हैं जो कि पॉलिटिकल पार्टीज के मेंबर रह चुके हैं इलेक्शन के पहले। इलेक्शन का नॉमिनेशन देते ही उन्होंने अपना सबसे पहले रिजाइन दिया पॉलिटिकल पार्टी से, उसके बाद वो प्रेसिडेंट की, अ, जो रेस थी प्रेसिडेंट बनने की उसमें वो गए। Six of these were active member of Congress party. देखो ये वाला पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। हमारे देश में सात ऐसे प्रेसिडेंट रहे जो कि, अ, इलेक्शंस के अंदर जब वो आए प्रेसिडेंट के, उसके पहले वो एक्टिव मेंबर थे पॉलिटिकल पार्टीज में। उसके बाद में नेक्स्ट के अंदर हम बात करें, छह तो सात में से छह तो कांग्रेस पार्टी से थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही वो व्यक्ति हैं जिन्होंने दो बार लगातार इस प्रेसिडेंट के पोस्ट को कॉन्टिन्यूसली होल्ड किया। इससे ज्यादा टेन्योर किसी ने कंप्लीट नहीं किया। सबसे ज्यादा लंबे समय तक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश के प्रेसिडेंट रहे। आज के प्रेजेंटली जो राजेंद्र, अ, रामनाथ कोविंद जी हैं वो पहले गवर्नर रहा करते थे बिहार के, इलेक्शन जीतने के बाद में वो देश के प्रेसिडेंट बन गए। ये कुछ मेन मेन टॉपिक्स थे, मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो प्रेसिडेंट से जुड़ी हुई थी। मैंने कोशिश की आपको समझ में आए अच्छे से, और मेरे हिसाब से आ भी गया होगा। इसके आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में प्राइम मिनिस्टर के बारे में, उनसे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस के बारे में। होपफुली ये चीज़ क्लियर है। नोट्स तुम्हें आपके टेलीग्राम चैनल पे मिल ही जाएंगे। अगर उसके बावजूद भी कहीं प्रॉब्लम रहती है तो ज़रूर से कॉन्टैक्ट कीजिएगा। Will try to solve your all the problems. Thank you so much for watching this video. Let's meet in next video. Thank you so much.